नमो नमहा, नमस्ते, टाशी देलेक, सबी लोगों को, दोस्तों, मित्रों, बाई वेनों, आबंदू, सखा, सबी को, बहुत बहुत बताई हो, इस नए येर की, होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वास्त होंगे, और कोशिश करेंगे, एक दूसरे की हेल्प करने के ल आज हम स्वास्त करने वाले हैं कि हम निरोगी यानि स्वास्त कैसे रहें, इस निरोगी स्वास्त रहने के लिए हमें खान पान और थोड़ा बहुत हमें उस पर ध्यान देना आज के समय में बहुत ही जरूरी बन गया है, जैसे कि आप देखी रहे हैं, जितनी भी सारी modern डि हमें फैल रही हैं, तो हम चाहते हैं कि आप लोग अच्छे से थोड़े स्वाश्त रहे हैं, मैं जादा ना सिखा सकूँ, जादा ना बता सकूँ, पर कुछ एक-एक पॉइंट अगर दिन में एक-एक पॉइंट भी आप लोगो कुछ मिलता है, तो मेरी ख्याल से वो भी ब बताऊंगा, मैं जो हमारा रहेगा तिबिति चिक्षापदिती, उसके साथ ही साथ हमारा प्राचीन भारत का अयुरुवेद, इन दोनों को हम सामानी रूप में लेके चलेंगे, और इसी के तोर पर आप लोगों को जो कुछ भी हम आगे बताएंगे, तो इसमें सबसे पहल ज्युरुआ पहला, जैसे कि खान-पान अगर हमारा खान-पान, रहेंस और यह सब बिघडने के कारण जो भी बीमारियां होते हैं सारी इसी के कारण होते हैं, जैसे कि कोई चीज को हमें कितना खाना चाहिए, और रहें लेके ब्चाहिए, और लेके फिर भाजन के पहलें वो ले लिया हमने, तो उसके थुरू हमारे शरीर को कष्ट पहुंचता है, ये बीमारियों का शिकारम बनी जाते हैं, साधी साथ हमारे मानसिक और सारीरिक दोनों, साधी साथ हमारी क्या कहते हैं, जैसे कि इंस्टेंट पुईजन में कभी कवार फूट का काम ऐसा हो जाता है तो इसके बज़े से हमें बहुत सारी हानी, बहुत सारी बीमारियां, बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पड़ता है, तो इसी में मैं इसका मुद्धा यही है, इसमें यही वर्णन किया गया है, इसी के साथ साथ, इसी के वर्णन में निचे यह भी है कि जैसे कि कि किसी अनाज का एक भाग हो गया, या फिर किसी खाने का भाग हो गया, किसी सबजी का भाग हो गया, जैसे किसी तेल का भाग हो गया, आज के दुनिया में देखे हैं, बहुत सारी अलग अलग तेल हैं, जिसमें कि अगर कोई भी हम पी प्राइंड ले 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 ले, या भी जितनी भी कंपणिया हम 20 60 60% 70% यह पाम वायल है अधिय क्यों बूरा है वैसे तो बहुत अच्छा पर भव बूरा क्यों है थे हजम नहीं कर सकते हम mg वस Police पच्टा नहीं तो हम पच्टा रहता है उसके बाधिशना थे पच्टा चांद डिल के लिए हुदे अरदे इतना औरे कि ऊसी Strawberry ह हम हर्जम कर सकें पचा सकें उसके बाद block S heart A day kidney failure गिडनी भी बीमारी बताउ हैं सारी यह तो एक चीज हो गई ठीक है तो मैं अभी आपको बतादू हुँ उसके बाद जैसे की हम वच्पन से हमारा जब शरीर बना था जब हम चोटा शिचु जरोग पनवता है वह सब इसके ज दूद की जरूरत होती है तो उसके बाद भी हम आजकल भी जैसे की बुड़ा पे में वर्द्धा वश्था हो गया या नोचबान भी सभी लोग या हालां की दूद के सेवह मिकटते हैं हम किस चीज का दूद्ध पशु या किस जानवर का दूद्ध ले सकते हैं क्यसी इस्तिति में कौन सा दूद वगड़ा या फिर कौन सा खानपान किस तरीके का शेवन करना चाहिए मैं अपने स्वाश्था के लिए ठीक है तो यह सब हो गया उसके बाद शहद हो गया यह सब ह जबाईयों का हो गया, कि दबाईयां यह कैसे बनती है, इसमें क्या क्या होता है, जैसे कि आज कल हम देखे, ऐलोपेतिक तो बहुत ज़ाद है. मैं ऐलोपेतिक को बुरा नहीं कहता हूं, क्योंकि यह अच्छा ऐख इसरोड बनाए कि ऐलोपेतिक, हमें अमरजेंसी में, ततक आपको कौन सी बीमारी में आयुरुवेद के ऊपर जाना चाहिए यानि कि हलवार मेडिसान की ऊपर जाना चाहिए और कौन सी इस्तथि में आपको अलॉपेटी की पास जाना चाहिए यह आपको जानना बहुत ही जरूरी है तो यह एक introduction वीडियो था िसमें खान पान, उसमें क् को नहीं चाहिए होता है, वो गश होता है. हाला कि जितने भी cold drinks, drinks, आजके चितने भी पीने की चीज़े आ गई ना, उसमें से hundred percent में से, मेरे ख्याल से 10 percent भी, शायद हमारे शरीर को जो चाहिए उनमें वो नहीं होता है. जो हमारे शरी को नहीं चाहिए, जो हमें शूट नहीं करता, ज्यादर से ज्यादर उसमें वही है, उसमें एक flavor के नाम से chemical का उसमें एक इश्टरोष राखा जाता है, उसमें के थूरू हमें वह test मिलता है, बस हम test के पीछे बागते हैं, अपने शरीर के पीछे नहीं बागते सारी करे हुई कमाई हम दे देते हैं भार, हम क्या करेंगे, कमाते किसलिए हैं, किसलिए कमाते हैं, क्या अपने शरीर को सुख खिशांदी, शमृदी, ऐश और आराम की जिन्दिकी जीने के लिए कमाते हैं, या फिर भार की chemicals, भार का जो भी मलब, जो हमारे को नहीं जहां तक होगा हम अच्छे से और जितन भी कोलिगा मैं बात करने के कोशिश्च है। अगर एग एक वी भी मारी थी आधर पीडित, त्कलेफ इस इस अकाट को बात करने भी टॉपक सा्मट में मिला हैं तो नमस्कार मैं यहीं पर एक छोटी सी प्राथना करना चाहूँ रहा है। सबसे बाइचारा बना कर रखें। धन्यवाद। बोड़ी भी मदद हो जाती है। उसका मदद का कारण आपको। उसका पुन्य होगा वो आपको पुन्य मिलेगा। तो इसलिए कोशिश करो। अपको अचला आपको करो। कर दो कर दो कर दो को जन्य वाद। लिए भी में बाद।